हाँ, हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि प्रोसीडिंग सर शुरू ही नहीं हुई। इस लाइन को आप पढ़िए ना, पढ़ के दो तीन बार, चार बार, पांच बार फील करिए, मैं आपके साथ पढ़ता हूँ। देखिए क्या लिखा है, conditions requisite for initiation of proceedings, condition requisite for initiation of proceeding. अच्छा, इसमें भी अगर आप किसी को तकलीफ है ना तो वो और मैं तकलीफ हल्का करता हूँ। देखिए एकदम मतलब ट्रांसपेरेंसी के साथ चीजों को देखें, डिस्कस करेंगे। ये मैंने यहाँ से इसको मिनिमाइज कर दिया है, ये आप लोगों के लिए मैंने इसको खोल दिया है, ये यहाँ से मैंने पेस्ट कर दिया है, जस्ट थिंक, ठीक, ये रहा हमारा मीनिंग। ओके, जस्ट से ये मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ एक चीज, जस्ट ये यहाँ से ऐसे देखिए, किसी को कुछ भी डाउट नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, अगर किसी को छोटा सा भी डाउट है तो भी आप डाउट क्लियर कर लीजिए। रिक्वेस्टेड शब्द का मैं छोड़िए, मैं क्या बोल रहा हूँ वो छोड़िए, यहाँ पर गूगल क्या कह रहा है वो आपके सामने। देखिए रिक्वेस्टेड मीनिंग लॉ, अगर कोई टर्म आपको ना समझ में आए ना तो कोशिश कीजिए इसी तरीके से फाइंड आउट करना, मतलब उसका लीगल मीनिंग ढूंढना है। क्या लिखा है इन्होंने, साफ साफ लिख रखे हैं, something necessary under the circumstances. आप यहाँ पर कहीं भी जाएंगे तो यहाँ पर उसी तरह की बात है, नॉट लोअर देन हायर। यहाँ पर एक आप देख सकते हैं needed for for a particular purpose, essential. आप कहीं से लेंगे तो रिक्विजिट का मीनिंग और डेफिनेशन यहाँ से भी देखिए, ये बहुत नामी ग्रामी ये सब लोग हैं। इसको मैं थोड़ा और छोटा कर देता हूँ उसकी साइज को। सी देखिए क्या लिखा है इन्होंने। तो इसमें हिचक नहीं होनी चाहिए। आप लोगों के पास, हम लोगों के पास ऊपर वाले की कृपा बहुत अच्छी है कि हम लोग अभी गूगल लेके बैठे हैं या कोई भी हम लोग डिजिटल मोड में है। So needed for a particular purpose, requisite का मतलब होता है एसेंशियल, रिक्विजिट का मतलब होता है नेसेसरी। तो भी हमें क्या करना चाहिए, what we have to do now. तो जहां पर रिक्विजिट लिखा है ना वहां पर आप एसेंशियल लिख दीजिए, सिंपल, सो सिंपल। जहां रिक्विजिट लिखा है वहां पर आप एसेंशियल लिख लीजिए, वहां पर नेसेसरी लिख दीजिए। तो मैं इसको यहाँ पर क्या करता हूँ, आपके समझने के लिए, हम लोग अपने आपस में डिस्कशन करने के लिए रिक्विजिट का मतलब लिख देंगे नेसेसरी, इसके जगह पर हम लिख सकते हैं एसेंशियल। क्या दिक्कत है, what is the problem, where is the problem. अब इनिशिएशन का मुझे नहीं लगता कि किसी को इंग्लिश बताने की जरूरत है, इसमें इंग्लिश का कोई रोल नहीं है, इसका मीनिंग बताने की कोई जरूरत नहीं। इनिशिएट, इनिशिएशन। तो अब हम क्या कर रहे हैं, अब जरा पढ़िए मन लगा के, अब दो तीन बार रिपीट करेंगे। Conditions necessary, conditions essential for initiation of proceeding, conditions requisite for initiation of proceeding. हमने अभी तक कोई भी प्रोसीडिंग ही नहीं शुरू की है, प्रोसीडिंग हम आगे शुरू करेंगे। We have not started the proceeding. Proceeding को स्टार्ट करने के पहले क्या-क्या कंडीशंस रिक्वायर्ड है, प्रोसीडिंग को शुरू करने के पहले कौन-कौन सी जरूरी बातें हैं, कौन-कौन से नेसेसरी एलिमेंट हैं, कौन-कौन सी आवश्यक शर्तें हैं, ये कंडीशंस लिखा है। इसका मतलब ये शर्त बोल रहा है, मतलब ये आपको हर हालत में झक मार के कर रहा है तो करना है, you have to do it.
बाय हुक और बाय क्रुक करना है तो करना है, इसके बिना आप कुछ कर ही नहीं सकते। You can't do anything, you can't proceed further, आप प्रोसीड नहीं कर सकते। These are the conditions, और ये कंडीशन आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप इस चीज को ऐसे समझना चाहते हैं, यहां से भी समझ सकते हैं। देखिए आ गया, सी देखिए कंडीशंस, यहां पर कंडीशंस की बात करी ना, तो यहां पर उसके बाद है ये कंडीशंस। कंडीशंस यहां से शुरू कर रहे हैं ये कंप्लेंट में। अगर कंप्लेंट का मामला होगा तो क्या कंडीशंस लगाएंगे, ये रिक्विजिट। देखिए अब इसको थोड़ा सा मैं पहले सिंपल लैंग्वेज में आपको इलेबोरेट करता हूं, फिर टेक्निकल वे में चलिए। अभी हमारा एक चैप्टर है जिसमें हम बात कर रहे हैं conditions requisite for the initiation of proceeding. मतलब बड़ा सीधा है, प्रोसीडिंग को शुरू करने के पहले क्या कंडीशंस चाहिए। तो प्रोसीडिंग कब शुरू होगा? प्रोसीडिंग शुरू नहीं हुआ है, प्रोसीडिंग हमें शुरू करना है। तो इसका नेक्स्ट चैप्टर आए, नेक्स्ट चैप्टर क्या बोलता है? Complaint to magistrate. अब मजिस्ट्रेट के पास अगर कोई कंप्लेंट लाएगा तो मजिस्ट्रेट साहब उसकी प्रोसीडिंग करेंगे कि नहीं करेंगे? तो प्रोसीडिंग शुरू करने के पहले मजिस्ट्रेट को क्या चाहिए ये यहां पर इन्होंने बताया है, और साथ के साथ इसमें भी प्रोविजन बताया है कि अगर कोई पर्सन अगर कोई कंप्लेंट लाता है तो भाई कैसे करना है प्रोसीजर, प्रोसीड कैसे करना है, उसको प्रोसीड करने के पहले क्या करना होगा, that is the point, procedure. उसी तरीके से आगे की बात भी कही है। सो, हमें इस बात को एकदम क्रिस्टल क्लियर समझना होगा कि जो हमारा सो कॉल्ड चैप्टर नंबर 14 है, ये चैप्टर नंबर 14 किसी भी पॉइंट पर हमारे प्रोसीडिंग को शुरू नहीं करता है। ये कहता है प्रोसीडिंग्स शुरू करने के लिए, प्रोसीडिंग शुरू करने के लिए आवश्यक शर्त क्या है। एकदम सिंपल बोलो, नेसेसरी शर्त क्या है, आवश्यक शर्तें क्या है, वो ये कह रहा है सर। अभी प्रोसीडिंग शुरू हुई नहीं, अब इसको समझना है आपको। अभी आप इसीलिए यहां पर हमें कोई जरूरत ही नहीं। अब अब सवाल आता है कि सर जुडिशियल होगा कि नॉन जुडिशियल होगा कि डिपार्टमेंटल होगा, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। ये तो प्रोसीडिंग शुरू हुई नहीं इस चैप्टर में, चैप्टर 14 में तो है ही नहीं sir. There is no proceeding at all. ये प्रोसीडिंग शुरू हो रही है नेक्स्ट चैप्टर से, ये प्रोसीडिंग हो रही है, शुरू हो रही है चैप्टर नंबर 15 से। और जब चैप्टर और जुडिशियल प्रोसीडिंग्स का डेफिनेशन पकड़िए आप, जुडिशियल प्रोसीडिंग्स के डेफिनेशन में कहता है कि वो प्रोसीडिंग कोई भी प्रोसीडिंग होगी लेकिन उसमें एविडेंस इज और may be legally taken on oath. तो आइए नेक्स्ट चैप्टर पर, चैप्टर नंबर 15 पर, वहां आप कंप्लेंट करते हैं मजिस्ट्रेट को। तो जब हम मजिस्ट्रेट के सामने कंप्लेंट करते हैं तो क्या ओथ में स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते हैं कि नहीं करते हैं मजिस्ट्रेट साहब? हाँ या ना बताना है आपको, यस और नो, करते हैं या नहीं करते हैं?
Yes sir.
आपने कंप्लेंट केस फाइल किया तो मजिस्ट्रेट साहब कैसे प्रोसीड करते हैं? कोई तो गया होगा कोर्ट, कि कोई नहीं गया कोर्ट?
सर सर लेते हैं सर एविडेंस।
हाँ सर, पहले जो है दो सौ दो सौ का एविडेंस लेते हैं, दो सौ दो का एविडेंस लेते हैं।
लेते हैं ना, ओथ पर लेते हैं बिना ओथ के लेते हैं?
जी बिल्कुल सर।
ये दो।
ओथ पे लेते हैं।
ओथ पर लेते हैं ना।
जी जी जी।
तो चैप्टर नंबर 15 से शुरू हो गया ना sir judicial proceedings. Chapter number 14 में तो क्या इन्होंने कुछ क्लियर किया ही नहीं, यहाँ पर यह है ही नहीं, क्योंकि प्रोसीडिंग शुरू ही नहीं हुई है। प्रोसीडिंग का मतलब अगर हम जुडिशियल प्रोसीडिंग समझते हैं, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए प्रोसीडिंग का मतलब अगर हम जुडिशियल प्रोसीडिंग कहते हैं तो जुडिशियल प्रोसीडिंग की कहानी कहां से शुरू हो रही है सर? नेक्स्ट चैप्टर से। क्योंकि जुडिशियल प्रोसीडिंग के डेफिनेशन में क्या कहा है? जुडिशियल प्रोसीडिंग का मतलब any proceeding, any proceeding, any proceeding, any proceeding. So कोई भी प्रोसीडिंग होगी, वैसी प्रोसीडिंग जिसमें हम एविडेंस को लीगली टेकन ऑन ओथ करते हैं, लीगली टेकन ऑन ओथ, जहां पर एविडेंस लीगली लिया जाता है ऑन ओथ, शपथ पूर्वक लिया जाता है, शपथ पूर्वक, ठीक है। तो अब यहां पर हमारे लिए एक बात तो बड़ी क्लियर हो गई कि हमारा प्रोसीडिंग शुरू नहीं हुआ है। प्रोसीडिंग शुरू करने के पहले की आवश्यक शर्त क्या है? तो शर्त नंबर 1, या you can say condition number 1। What is the condition number 1? So condition number 1 is nothing but section number 210। This is the first condition, section 210 bns और यहां पर जाएंगे तो 190 crpc। ये है कंडीशन नंबर 1। प्रोसीडिंग शुरू करेंगे सर, बिल्कुल शुरू करेंगे, ठोक बजा के करेंगे, सॉलिड से करेंगे, लेकिन उसके पहले की क्या कंडीशन है? प्रोसीडिंग शुरू करने की पहली शर्त यह है आपके पास ये होना चाहिए, ये है पहली कंडीशन। अब आपको जाके देखना चाहिए कि 210 क्या कहता है, अब आपको देख के जाके देखना चाहिए कि सर 190 क्या कहता है। अगर आप ये समझ गए तो अब देखिए, अब इसी चीज को आगे थोड़ा बढ़ाइए, आगे बढ़िए। प्रोसीडिंग शुरू करने के लिए आवश्यक शर्त यहां पर है। प्रोसीडिंग शुरू करेंगे, लेकिन अगर ये सिचुएशन आएगी तो हम यहाँ ट्रांसफर की बात कर सकते हैं, मजिस्ट्रेट को ओवर मेक ओवर कर सकते हैं। ये सब क्या है? प्रोसीडिंग शुरू, प्रोसीडिंग शुरू करने के पहले की कहानी है। मैं केस लेके गया, सामने से कह रहा है जी नहीं आपके यहाँ करवाना ही नहीं केस मुझे, मैं तो आपका कुछ इसमें पर्सनल इंटरेस्ट हो सकता है, चलो भाई दूसरे के यहाँ करवा लेता हूँ। यहाँ पर क्या है, सीजीएम साहब चाहें तो किसी और को ट्रांसफर कर सकते हैं। यहाँ पर क्या है, कोर्ट ऑफ सेशन के कॉग्नि, तो जब तक आप सोचिए, अब मोटी बात क्या है, जब तक हम और आप यानी मजिस्ट्रेट साहब या कोई भी कोर्ट जो है cognizance नहीं लेगा तब तक प्रोसीडिंग शुरू होगी नहीं होगी। सो क्या है पहली शर्त, क्या है पहली शर्त है cognizance लेना। पहली शर्त क्या है? cognizance लेना। प्रोसीडिंग शुरू करने के पहले की पहली शर्त क्या है? Cognizance, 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 cognizance. तो इसीलिए आपको इस पूरे चैप्टर के अंदर सिर्फ cognizance की बात मिलेगी।
चैप्टर नंबर 14 में हर जगह cognizance की बात होगी, चाहे ऑफेंस वाइज हो, चाहे ऐसे हो, चाहे वैसे हो, हर जगह आपको सिर्फ cognizance की बात होगी, चाहे ऑफेंस वाइज पकड़ लीजिए, चाहे कोर्ट वाइज पकड़ लीजिए। तो अगर हमने शुरुआत में कहा तो पहले पहले वाले में क्या है, ये कोर्ट वाइज है, ये यहाँ पर कोर्ट वाइज है कि मजिस्ट्रेट की कोर्ट लेगा, मजिस्ट्रेट साहब लेंगे, ये यहाँ पर आता है। उसके बाद यहाँ देखिए ये भी कोर्ट ऑफ सेशन है, ये भी कोर्ट वाइज है। उसके बाद यहाँ देखिए एडिशनल सेशन जज, ये भी कोर्ट वाइज है। अब यहाँ से देखिए यहाँ पर से आता है ऑफेंसेज के मामले में, सी यहाँ पर आता है कुछ अप, अप, जो पर्टिकुलर ऑफेंसेज है लाइक कंटेम्प्ट, उस मामले में कैसे होगा cognizance. उसके बाद नीचे चलिए, यहाँ पर भी आ गया थ्रेटनिंग ब्रेटनिंग के मामले में। इसके अलावा और जो भी अब आपको नीचे मिलेगा वो सब ऑफेंसेस के मामले में। प्रोसिक्यूशन ऑफ जजेज एंड पब्लिक सर्वेंट, तो यहाँ सब क्या है, सब में cognizance है। तो आपको मोटी बात दिमाग में एकदम मोटा जो ढक्कन लगा ना उसको खोलो और हटाओ आप लोग, और उसमें याद रखिए कि प्रोसीडिंग शुरू करने के पहले, एकदम सिंपल लैंग्वेज में लिख रहा हूं आप लोगों के लिए, प्रोसीडिंग शुरू करने के पहले के पहले की जो आवश्यक शर्त है, पहले की आवश्यक शर्त, एसेंशियल आवश्यक शर्त क्या है, तो that is cognizance. अब आपको समझना होगा cognizance क्या है। Now you have to understand the concept of cognizance. तो ये क्या है, cognizance. So cognizance under section 190 समझ लीजिए crpc में, या अंडर सेक्शन 210 210 ऑफ the bns समझना है ये। अब आप समझिए cognizance क्या होता है, what do you mean by the term cognizance. अब इसको समझ गए तो सब कुछ समझ गए। ओके, चलिए let's see now. अब बात करेंगे धीरे धीरे cognizance की। अब आप में से कोई बता सकते हैं what is the meaning of the term cognizance? Cognizance का मतलब क्या होता है? Simple general meaning, English meaning, legal meaning, वो भी आपको पता हो।
Sir application of judicial mind.
Okay, application of judicial mind, और कुछ, और कोई क्या हो सकता है? एनीथिंग एल्स?
संज्ञान।
हाँ सर बताइए।
जी, सं-, संज्ञान लेना सर, मजिस्ट्रेट को किसी भी केस के बारे में जानकारी देना, कंप्लेन पर, मतलब सम ज्ञान, कुछ उनको ज्ञान दे हम इस बारे में।
तो, सं, तो संज्ञान लेने का मतलब क्या है सर, वो बताइए सर आराम से। तो हम ज्ञान देंगे कि वो खुद से ज्ञान ले लेंगे?
नहीं सर, हम लोग ना बताएंगे उनको, मतलब किसी केस के बारे में बताएंगे तब ना उनको ज्ञान होगा। जब तक हम बताएंगे नहीं कैसे जानेंगे कि क्या है नहीं है।
ओके चलिए देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये कि भाई cognizance का मतलब क्या होता है। बहुत शानदार क्वेश्चन है ये।
देखिए, सबसे पहले यह समझना होगा कि भाई cognizance शब्द का मतलब क्या होता है। ऑब्वियस सी बात है, जो आप लोग कह रहे हैं वो सही है, मैं ये नहीं कह रहा हूं गलत है, लेकिन उसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन की जरूरत है। That is cognizance. देखिए, cognizance एक अपने आप में, फिर मैं कहूँ ना तो वेग टर्म है। अगर आप कभी डीएम के ऑफिस में जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जो कि हम अगर बात करें एग्जीक्यूटिव साइड से, एग्जीक्यूटिव साइड से इनका अपना क्रिमिनल कोर्ट भी होता है, तो इनके यहाँ भी अगर आप कोई एप्लीकेशन देंगे तो ये बोलेंगे क्या, आपने कभी अगर सुना होगा कोई जनता दरबार ऐसे लिखता है या कहीं पर कोई, या डायरेक्ट कोई मीटिंग करते हैं तब, आजकल तो यूट्यूब पे सब कुछ आने लगा है, सब वही जितने भी आई ए एस है सबके खुजली होती है कि भैया मैं आई ए एस हूँ, मेरी वीडियो बनाओ, यूट्यूब पे चलाओ और लाइक करो और फेमस हो जाओ। तो ये चल रहा है आजकल के आई ए एस में, एक दौड़ चल रही है बड़ी अजीब सी। सो नाउ आप कभी डीएम के ऑफिस अगर जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऑफिस में, आपने कोई अगर एप्लीकेशन दिया और आप ये कहते हैं कि जनाब आपको मैंने ये पहले भी एप्लीकेशन दिया है, या आप कहेंगे पहली बार दिया है, तो सामने से जो रिप्लाई आएगा ना डीएम साहब का, वो कहेंगे ये मामला मेरी संज्ञान में नहीं आया है। या इसको अगर मैं आपको एक और चीज कहूं तो कभी कोई घटना घट जाती है, मर्डर, चोरी, डकैती, रेप, दिस दैट, या कभी आप सुनते होंगे कोई पुलिस वाला शराब पी के ही खुद ही नाले में लुढ़क गया, गिर गया है, या खुद ही दरोगा जाकर के वसूली कर रहा है कहीं पर, या बिना मतलब को किसी को पीट दिया, ऑटो वाले को, रिक्शा वाले को, किसी महिला को, पुरुष को, जैसे अभी रिसेंटली वो नमाज पढ़ते हुए लोगों को मार दिया दिल्ली के अंदर। तो ऐसी चीजों के लिए क्या करेंगे एसपी जो होते हैं या जो सीनियर ऑफिसर्स होते हैं वो क्या कहते हैं, अभी ये मामला मेरे संज्ञान में नहीं आया है, जैसे ही ये मामला मेरे संज्ञान में आएगा तब के तब हम इस पर कार्रवाई करेंगे, उचित जो होगा विधि सम्मत कार्रवाई करेंगे। यूपी पुलिस का मैं अक्सर कभी देखता हूं तो यूपी पुलिस का ये रटा रटाया डायलॉग होता है हर एक, हालांकि हर पुलिस वाले का होता है, लेकिन मोस्टली यूपी के न्यूज ज्यादा आते हैं तो इसलिए वहां का कहानी निकलता है। तो संज्ञान का मतलब क्या है? संज्ञान का सीधा सीधा मतलब निकलता है सर नॉलेज। उन्होंने क्या कहा, एसपी साहब ने कहा कि अभी हमारे संज्ञान में नहीं है, इसका मतलब हमारे नॉलेज में नहीं है, हमारे नोटिस में नहीं है। जिस समय हमारे नोटिस में आ जाएगा तो हम एक्शन लेंगे। सो cognizance का हिंदी मतलब होता है संज्ञान, हिंदी मतलब संज्ञान होता है और उसको हम कहते हैं नॉलेज या उसको कहते हैं नोटिस। सिंपल सी बात। Cognizance का सीधा मतलब यहीं पर यही होता है, cognizance. ठीक, तो अगर हम इस यहां पर इस कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो यहां पर कहीं cognizance लिखा है? यस ऑफ कोर्स लिखा है। यहां पर क्या लिखा है? Cognizance of offences by magistrates, magistrate sorry magistrate, cognizance of offences by magistrate. दो तीन बार रिपीट कीजिए इसको, cognizance of offences by magistrate. So संज्ञान, नॉलेज, नोटिस। किस चीज का नोटिस? ऑफेंस का, अपराध का। किसके द्वारा? मजिस्ट्रेट के द्वारा। सो आप ध्यान से सुनने समझने की वो कोशिश कीजिए। मजिस्ट्रेट के द्वारा किसी भी अपराध का संज्ञान, मतलब उनको नॉलेज, यानी कि बप-, उनके घर के बगल में, उनके घर के ठीक पीछे या उनकी बिल्डिंग के पीछे, उनके कोर्ट रूम के पीछे कहीं पर कोई रेप हो गया, कोई चोरी हो गई, डकैती हो गया, मर्डर हो गया, किडनैपिंग हो गई, अबडक्शन हो गया, ऑफेंस है ना भाई, ये सारे के सारे ऑफेंसेज हैं। अब उनके ठीक ऑफिस के पीछे हो गया, हो सकता है उनके ऑफिस के अंदर हो गया, तो उनके स्टाफ ने किसी के साथ ऐसा हरकत कर दिया, तो is it possible और not? Yes, it is possible. उसके, उनके स्टाफ ने कर दिया तब। So cognizance of offences, cognizance of offences, cognizance of offences मतलब क्या हो गया? अपराध के बारे में नॉलेज होना, अपराध का नोटिस होना। किसको? मैजिस्ट्रेट को। किसके द्वारा? बाई, बाई मैजिस्ट्रेट। तो मजिस्ट्रेट के द्वारा किसी अपराध का नॉलेज, अपराध का संज्ञान। एक मजिस्ट्रेट जो होता है, अगर आप इसको थोड़ा समझे तो मार्जिनल नोट्स में कि cognizance of offences by magistrate. So magistrate के द्वारा अपराध का संज्ञान, ऑफेंस का संज्ञान। तो मजिस्ट्रेट के द्वारा ऑफेंस का संज्ञान कैसे होगा? मजिस्ट्रेट को नोटिस कैसे मिलेगा? मजिस्ट्रेट को नॉलेज कैसे होगा कि सो एंड सो जगह पर अपराध हो गया है? तब इसका आंसर यहां पर देते हैं कि कैसे हो सकता है। अब यहां पर आप आकर समझिए कि कैसे हो सकता है। Now we have to see कैसे हो सकता है। लिखिए, लेट्स सी। तो इस लाइन को अगर चाहें तो हम लोग लिख सकते हैं cognizance ऑफ ऑफेंस, तो ऐसे लिखेंगे cognizance of ऑफेंसेज, ऑफेंसेज लिखा होगा, I hope so, offences, yes, by magistrate. तो दो तीन बार इसको मन में पढ़ें, अपने आप क्लियर हो जाएगा पूरा कॉन्सेप्ट। सो बाय मजिस्ट्रेट को एक साइड करिए, cognizance ऑफ ऑफेंस को एक साइड करिए, ऑफेंसेज को। सो मजिस्ट्रेट को cognizance का, सॉरी, ऑफेंस पर cognizance कैसे पता चलेगा, उसको नॉलेज कैसे आएगा? cognizance का मतलब होता है नॉलेज, नोटिस। तो उनको कैसे पता चलेगा कि अपराध हुआ है, उसका आंसर यहां पर मिलता है। ठीक है, तो आपके पास अब क्या है, step by step, step by step, step by step. अब स्टेप बाय स्टेप पकड़ के रखना, छोड़ना नहीं है। हमारा टॉपिक क्या है? Conditions requisite for initiation of proceeding. Proceeding शुरू करने के पहले आवश्यक शर्तें क्या-क्या लगती हैं प्रोसीडिंग शुरू करने के लिए? प्रोसीडिंग शुरू नहीं हुई है, प्रोसीडिंग शुरू करने के लिए सबसे आवश्यक शर्त है cognizance. Cognizance किस बात पर लिया जाता है? तो cognizance अपराध पर लिया जाता है। कौन ले सकता है? तो मजिस्ट्रेट ले सकता है। भाई क्या कंडीशंस है, अब वो यहां से शुरू कर रहे हैं हम।
यहाँ पर क्या लिखा है इन्होंने, now coming to the point, section है 210 और यहाँ पर है 190 crpc में, ठीक है। सो नाउ क्या कहते हैं, subject to, subject to the provisions of this chapter. Subject to का मतलब होता है के अधीन। सो मैं यहां पर बात करूं तो क्या लिखता है, चैप्टर 15 के अधीन। इसका हिंदी मतलब क्या निकल जाएगा translation, subject to the provisions of this chapter. Provision मतलब जो नियम कानून दे रखे हैं, सबसेक्शन क्लॉज सब क्लॉज जो है वो। तो इस चैप्टर के सारे प्रोविजंस के अधीन रहते हुए कहते हैं any magistrate of the first class, क्या लिखा है, any magistrate, any magistrate, any, कोई भी मजिस्ट्रेट, बस वो कौन होगा, फर्स्ट क्लास होना चाहिए। And any magistrate of the second class, any magistrate, कोई भी मजिस्ट्रेट हो, फर्स्ट क्लास हो, कोई भी मजिस्ट्रेट हो, सेकंड क्लास हो, शुक्र है थर्ड क्लास नहीं है। Specially empowered in this behalf, specially empowered in this behalf किसके लिए लिखा गया है, सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट के लिए। In this behalf under subsection 2 may take cognizance of any offence. तो यहां क्लियर कर दिया सबसेक्शन 2, तो सबसेक्शन 2 यहां पर है नीचे, ठीक है। सो सबसेक्शन 2, तो यहां पर क्या लिखा, any magistrate of the first class, any magistrate of the first class may take cognizance of any offence, any offence, any offence. So एक मजिस्ट्रेट को किसी अपराध के बारे में नॉलेज कैसे होता है? टीवी की न्यूज देख करके या यूट्यूब पे देख करके या न्यूज पढ़ करके कैसे हो सकता है? That is the point which is talk about. ये कैसे हो सकता है उसके बारे में ये बात कर रहा है। Point number A, clause number A क्या बोलता है? <clears throat> Upon receiving a complaint of facts, तो एक मजिस्ट्रेट के पास अगर कंप्लेंट पहुंचती है, कंप्लेंट, तो कोई पर्सन जाएगा, भूत प्रेत थोड़ी जाएगा, कोई पर्सन गया कंप्लेंट लेकर के और जा करके फाइल कर दिया मजिस्ट्रेट के कोर्ट में। क्या लिखा है? Upon receiving a complaint of facts including any complaint filed by a person authorised under special law. तो यहां पर भी जाके देखेंगे तो यहां भी वही कहानी लिखी गई है, लेकिन फर्क देखिए क्या है। 190 में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया था, 190 के सबसेक्शन 1 के क्लॉज नंबर ए में ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है, तो ये डिफरेंट है। ये बहुत दूर की सोच रहे हैं। अभी जो ईडीसीडी जो चल रहा है ना, उन सबको सोच के लिखा गया है, ऐसे नहीं लिखा है इन्होंने, ये सब सोच सोच के लिखा गया, मूर्ख नहीं बना रहे हैं हम लोग। इसलिए कहते हैं ना, पॉलिटिशियंस का दिमाग बहुत तेज चलता है। कल क्या होगा उनको पता है, परसों क्या होगा उनको पता है। एक आम आदमी एक हो जो होता है ना, एक कॉमन मैन होता है, वो कहता है भगवान इस धरती को चलाता है। पॉलिटिशियन कहता है नहीं, वो जाएगा भगवान के पास, लेकिन वो भगवान के पास भी वो सिर्फ दिखावा करने जाएगा। जो मेरी पर्सनल सोच है, हो सकता है मैं गलत हूं, फिर मैं बार बार कहता हूँ, मुझे लगता है क्योंकि भगवान तो भाई सब जगह है ना। हम तो कहते हैं भगवान इज एवरीवेयर, भगवान ओमनी प्रेजेंट है। रशिया जाएंगे तो वहां भी है, जापान जाएंगे वहां भी है, चाइना जाएंगे वहां भी है, इंडिया में भी है, पाकिस्तान में भी है, बांग्लादेश में भी है, अफ्रीका में भी है, सब जगह है भगवान।
तो चाइना में भगवान क्या कर रहे हैं? वहां पर एक तरीके से डिक्टेटरशिप चल रहा है। रसिया में क्या चल रहा है? एक तरीके से डिक्टेटरशिप चल रहा है। हम और आप क्या कहते हैं? भगवान जो करेंगे अच्छे करेंगे। वो नहीं कहते कि भगवान जो करेंगे अच्छे करेंगे। वो ये नहीं कहते कि भगवान के ऊपर छोड़ देते, वो नहीं, ये नहीं कहते। कभी सुना है कि भगवान के ऊपर छोड़ देते हैं अरविंद केजरीवाल का जो होना होगा होगा, उसके बच्चे नष्ट हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा? कभी सुना है किसी पॉलिटिशियन को सुनते हुए? नहीं सुनेंगे आप, क्योंकि वो जानते हैं कि मैं ही भगवान हूं। और सच बात यही है कि ये मरने के बाद यही भगवान बन जाते हैं। इन्हीं की पूजा होती है, देखते हैं ना, इनकी जयंती होती है, इनके समाधि स्थल होते हैं जैसे भगवान के होते हैं एक तरीके से। अब ये अलग बात है पब्लिक उनको कितना मानती है वो अलग बात है, जयललिता टाइप है या नॉर्मल है, वो उस तरीके की बात होती है। तो मैं उसी मुद्दे पे आ रहा हूं। देखिए इन्होंने क्या लिखा था पहले 190 में क्या था अंग्रेजों वाले कानून में, upon receiving a complaint of facts which constitute such offence. एकदम सिंपल सी बात कही थी इन्होंने। देखिए क्या दिमाग लगाया, दिमाग का जरा वो कर रहे हैं, दारबूज बना रहे हैं पूरा का पूरा। Upon receiving a complaint of facts which constitute such offence, तो एक magistrate cognizance कब लेगा, मतलब मजिस्ट्रेट को cognizance कैसे होगा, मजिस्ट्रेट को नॉलेज कैसे होगा कि अपराध हुआ है। Upon receiving a complaint, connect करते रहना, छोड़ना नहीं है। एक मजिस्ट्रेट को कैसे पता चलेगा कि अपराध हुआ है, तो कहते हैं upon receiving a complaint, upon receiving complaint, upon receiving complaint of facts which constitute of, ऐसा कंप्लेंट जिसमें किसी अपराध के होने की सूचना होगी और वो अगर मजिस्ट्रेट को रिसीव हो जाती है तो मजिस्ट्रेट को हम कहेंगे कि मजिस्ट्रेट को नॉलेज हो गया, नोटिस हो गया, cognizance हो गया कि हाँ भैया तुमने अपराध किया है। अब इसके भी बारीकियां हैं, वो आप डिस्कस करेंगे। अब यहां पर इनको देखिए, यहां पर इन्होंने लंबा चौड़ा कहानी सुना दिया। 210 नया वाला कानून सेम नहीं है भाई, जो लोग मुगालते हैं वो देख लीजिए, मैं सामने से कह रहा हूं। क्या लिखा है इन्होंने, Upon receiving a complaint of facts including any complaint filed by a person authorized by any special law. Special law समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहे हैं? पीएमएलए ये स्पेशल लॉ जिसमें अभी अरविंद केजरीवाल को पकड़ के लपेट रहे हैं, PMLA prevention of money laundering act, समझ में आ रही बात? एनआईए, समझ में आ रही बात? ये सारी चीजें हो रही हैं। कोई भी एक्ट हो सकता है, एससी एसटी ओ पॉक्सो, कोई भी एक्ट। यहाँ इन्होंने साफ साफ कर दिया, क्या लिखा, upon receiving a complaint of facts including any complaint filed by a person authorized under any special law, authorized authorized under any special law. So upon receiving a complaint, complaint अगर मजिस्ट्रेट को रिसीव हो गया तो हम कह सकते हैं कि मजिस्ट्रेट को cognizance हो गया, मतलब नॉलेज है। Now coming to the point, including any complaint, including any complaint, including any complaint. तो कौन सा कंप्लेंट? तो यहां पर है एनी कंप्लेंट जो कि किसी पर्सन ने फाइल किया और वो पर्सन फाइल कर रहा है जो ऑथोराइज्ड है किसी स्पेशल लॉ के अंदर। तो अगर किसी स्पेशल लॉ के अंदर हम ये मान लें मानने के लिए कह रहा हूं, मैं अभी पीएमएलए नहीं पढ़ रहा हूं ना, मैंने पढ़ा है, मैं उस पर बात नहीं अभी कर रहा हूं, तो कभी और डिस्कस करेंगे, या कोई भी एक्स वाई जेड एक्ट हो सकता है जहां पर किसी पर्टिकुलर एक ही पर्सन को अथॉरिटी दे दी है कि भैया वो कंप्लेंट फाइल कर सकता है, तो अगर वो करता है तो भी यहां पर कंप्लेंट बन जाएगा, मतलब सॉरी मजिस्ट्रेट को cognizance हो जाएगा। कितना सिंपल कह दिया। बी में देखिए वही कहानी है, upon a police report, police की रिपोर्ट सबमिट होने के बाद पता चलती है। अब यहां पर एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट आता है, what is the meaning of the term police report. Police report का मतलब क्या होता है? तो 193 के अंदर जो 173 था, सो 193 के अंदर जो रिपोर्ट सबमिट होती है उसी रिपोर्ट के हम पुलिस रिपोर्ट कहते हैं। मतलब after completion of the investigation जो रिपोर्ट मजिस्ट्रेट के टेबल पर पहुंचती है वो मजिस्ट्रेट ने अगर देख ली, सीन कर लिया, तो हम कहेंगे कि मजिस्ट्रेट को क्या हो गया, cognizance of offences by magistrate. यहां तक ये simple point. Number C, upon information received from any person. एक मजिस्ट्रेट को अपराध का संज्ञान, अपराध का नॉलेज कैसे हो सकता है? Upon upon information received from any person, किसी भी पर्सन से कोई भी इंफॉर्मेशन अगर रिसीव हो जाती है पुलिस ऑफिसर को छोड़कर, या अपॉन हिज ओन नॉलेज, तो एक मजिस्ट्रेट को कैसे पता चलेगा अपॉन हिज ओन नॉलेज? सोचने की बात है ना, अपॉन हिज ओन नॉलेज कैसे पता चलेगा? भाई टीवी देख रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, फेसबुक पर आया है, यूट्यूब पे आया है, WhatsApp पर आया है, ऐसे ही तो आता है। So upon information received from any person other than a police officer or upon his own knowledge that such offense has been committed. तो यहां पर बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट निकलेगा, ये वाला जो मैं पहले बता रहा हूं ना बार बार कि ये फाउंडेशन, इसको अच्छे समझ लीजिएगा, जो समझ देना एक बार दे दो, बाकी आगे में कुछ नहीं है। फिर से मैं कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ, इस सेक्शन में जितनी जान लगानी लगा दीजिए, आगे खेलकूद है, आगे पक्का खेलकूद है। सो नाउ सी, देखिए 210 cognizance of offences by magistrate. तो भाई cognizance को मैं सिंपल भाषा में अगर कर दूं नोटिस, अगर मैं आपके लिए लिख दूं नॉलेज, हिंदी में आपके लिए लिख दूं संज्ञान, तो क्या मतलब निकलता है किस चीज का? ऑफ ऑफेंसेज, ऑफेंसेज का संज्ञान, ऑफेंसेज का नोटिस, उनको ज्ञान किसका हो रहा है? अपराध का। तो कैसे हो सकता है एक मजिस्ट्रेट को? देखिए एक किसके लिए बात कर रहा है? मजिस्ट्रेट की बात कर रहा है। अच्छा, मजिस्ट्रेट का मतलब क्या होगा? मजिस्ट्रेट का मतलब होगा judicial magistrate first class, judicial magistrate second class. CJM की बात नहीं कर रहा है स्पेशली, सीजीएम ही, सीजीएम क्या है? फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट है। नाउ कैसे हो सकता है? तो इसका आंसर यहां से निकल गया ए बी सी।
ए बी सी, तीन तरीकों से हो सकता है। पहले में क्या कहा, upon receiving a complaint, so complaint मिलने पर, सो यहां पर सिंपल लिख देता हूं कंप्लेंट, उतना नहीं लिखूंगा मैं, कंप्लेंट ऑफ फैक्ट्स। अगर कोई स्पेशल लॉ होगा तो वो भी ले लेंगे यहां पर, कंप्लेंट ऑफ फैक्ट्स। <clears throat> इसके अलावा upon receiving police report, so police report के आधार पर। और तीसरा यहां पर दो चीजें लिखनी पड़ेंगी, एक तो upon information received from any person, so information received from any person, तो एक लिख लेंगे यहां पर information received from any person, किसी भी पर्सन से। और दूसरा यहां पर क्या लिखा है, क्या लिखा है, और अपॉन हिज ओन नॉलेज, और upon his, upon his own knowledge, O W N own K N O W L A D G, upon knowledge, upon his own knowledge, upon his own knowledge, अपने नॉलेज पर। सो एक मजिस्ट्रेट जो कि फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास हो सकता है, सेकंड क्लास के मामले में स्पेशली एम्पावर्ड होना चाहिए। अब यहां पर कहते हैं उसको अगर कंप्लेंट फैक्ट का, सॉरी कंप्लेंट की फैक्ट पता है जिसमें अपराध होता है तब पता चलेगा, पुलिस की रिपोर्ट मिलती है तब पता चलेगा, या इंफॉर्मेशन मिलती है उसको किसी पर्सन से या उसको अपने खुद के नॉलेज से पता चलता है तो भी क्या हो जाएगा, मजिस्ट्रेट को अपराध का ज्ञान हो जाएगा, अपराध का नॉलेज हो जाएगा कि भाई सो एंड सो जगह पर अपराध हुआ है। अब एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है, अगर आपके मन में आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं आता तो आना चाहिए, फिर से कहूंगा सर पुलिस रिपोर्ट का मतलब क्या होता है, कंप्लेंट का मतलब क्या होता है? तो कंप्लेंट का मतलब तो डिस्कस किया है, पुलिस रिपोर्ट का ही मतलब डिस्कस किया है। तो यहां पर पुलिस रिपोर्ट का मतलब कौन सी पुलिस रिपोर्ट लेंगे, एनीबॉडी हैव द आंसर? यहां पर पुलिस रिपोर्ट का मतलब कौन सी पुलिस रिपोर्ट लेंगे, बताइए, टेल मी, कौन सी पुलिस रिपोर्ट लेंगे? नो आइडिया जी। <clears throat> देखिए 193, report of police officer on completion of investigation, ठीक। यहां पर जो रिपोर्ट है इसी रिपोर्ट को हम मानते हैं और कुछ नहीं मानते। ओके नाउ तो ये चार तरीके हैं मोटे तौर पर। ये सी में एक डी, मतलब सी में हम लोग एक अलग से पार्ट बना लें, there are four methods, there are four ways जिस तरीके से हमारे फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट को किसी अपराध के होने की सूचना या उनका नॉलेज उनको मिलता है। दैट्स इट। अब इतना भी बहुत से लोगों को कंफ्यूज कर रहा होगा। तो देखिए इन यहाँ पर हमें अगर मजिस्ट्रेट को क्या मिला, कंप्लेंट। मजिस्ट्रेट को क्या मिला? Police report. मजिस्ट्रेट को क्या मिला? <clears throat> सॉरी, कहाँ गया भाई? <clears throat> 210, ये रहा। मजिस्ट्रेट साहब को क्या मिला? इंफॉर्मेशन। तो यहाँ लिख दीजिए इंफॉर्मेशन। अब यहाँ पर अगेन क्या है? इंफॉर्मेशन और हिज ओन नॉलेज, तो अपना own knowledge. So complaint, police report, information और ओन नॉलेज, ये चार तरीके हैं जिससे ऑफेंसेस के बारे में मजिस्ट्रेट को पता चलता है कि ऐसा हुआ है। क्या हम इसको संज्ञान बोलेंगे? मतलब ठीक है, पता चल गया कि एक so and so particular special police station है, थाना है, जहां पर किसी आदमी को दिन दहाड़े चाकुओं से गोद करके मार दिया गया है। नॉलेज में आ गया मजिस्ट्रेट साहब को, क्या करना है। दिन दहाड़े एक बच्चे के, 7 साल के बच्चे को किडनैप कर लिया गया है, आ गया, इन्फॉर्मेशन मिल गई, पुलिस की रिपोर्ट आ गई, इंफॉर्मेशन मिल गई, उन्होंने खुद न्यूज़पेपर में पढ़ लिया, टीवी में देख लिया, हो गई information. Whether it is a cognizance, now the question here is, क्या हम इसको cognizance कहेंगे या नहीं कहेंगे? इसको हम cognizance कहेंगे या नहीं कहेंगे? That is the point. कह सकते हैं इसको cognizance लेना, इसको कह सकते हैं मजिस्ट्रेट साहब को cognizance हो गया,
नो सर, वो सिर्फ नॉलेज ही है सर। Cognizance तो आगे फर्दर प्रोसीडिंग्स करेंगे तब cognizance होगा सर।
वो नॉलेज। देखिए
सर बोलेंगे इसको cognizance,
बहुत बढ़िया, कैसे बोलेंगे बताइए, बिल्कुल बताइए।
क्योंकि cognizance का मतलब होता है नॉलेज। मजिस्ट्रेट के ज्ञान में जो आ जाता है वो संज्ञान होता है। जब जब यहाँ पे मामला वो खुद ही स्वयं के ही ज्ञान से उनको आ गया तो इसको cognizance बोलेंगे। ज्ञान में ही लेना cognizance होता है।
ओके, अच्छा मान लीजिए पुलिस की रिपोर्ट सबमिट हो गई तो फिर उनको कौन, मतलब उनको पता चल गया तो cognizance हो गया, यहाँ की ना कोई कंप्लेंट
हाँ।
सर जब सर जब सर जब तक जुडिशियल माइंड अप्लाई नहीं करेंगे सर।
फाइल कर देगा कोई पर्सन, आ रहे आ रहे हैं सर एक है ना, उस पे आ रहे हैं, आपकी बात पे आ रहे हैं। आ, अगर कोई पर्सन जो है कि कंप्लेंट फाइल कर देगा, पर्सन मतलब मेल फीमेल महिला पुरुष कोई भी मजिस्ट्रेट के कोर्ट में जाके, तो कह सकते हैं कि मजिस्ट्रेट ने cognizance ले लिया, हाँ या ना? मोटी बात यही है ना, सही बात है?
हाँ। जी।
किसी को डाउट? चलिए।